Hello students, welcome to MOS classes. इस वीडियो में हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी की नई बुक के चैप्टर नंबर वन की एक्सरसाइज 1.1 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। फ़र्स्ट क्वेश्चन में हमसे कहा गया है name the property under multiplication used in each of the following. तो इस क्वेश्चन में हमें थ्री पार्ट्स दिए गए हैं स्टूडेंट्स, और इन तीनों ही पार्ट्स में प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन यूज हुई है, यानी कि मल्टीप्लिकेशन वाली प्रॉपर्टी यूज हुई है, और हमें उस प्रॉपर्टी का नाम बताना है। देखिए, जो मल्टीप्लिकेशन की भी प्रॉपर्टीज होती है वो अलग अलग तरह की प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, उसके अलावा कॉम्यूटेटिविटी, उसके अलावा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी होता है। तो कौन सी प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज हुई है वो यहाँ पर हमें बताना है। तो देखिए, फ़र्स्ट पार्ट में हमें क्या दिया गया है, minus four upon five multiply by one is equal to one multiply by minus four upon five is equal to minus four upon five. अब इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर हम माइनस फोर अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई करें वन के साथ, तब हमें ये आंसर मिलता है माइनस फोर अपॉन फाइव, और अगर हम वन को मल्टीप्लाई करें माइनस फोर अपॉन फाइव के साथ, तब भी हमें यही आंसर मिलता है माइनस फोर अपॉन फाइव। इस चैप्टर की बेसिक वीडियो में हमने आपको ये समझाया था स्टूडेंट्स कि आप किसी भी नंबर को अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वही नंबर आंसर के रूप में आ जाता है। जैसे कि अगर आप टू को मल्टीप्लाई करें वन के साथ तो आंसर टू आ जाएगा, थ्री को मल्टीप्लाई करें वन के साथ तो आंसर थ्री आ जाएगा। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर माइनस फोर अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई करें वन के साथ तो यही नंबर यानी कि minus four upon five answer के रूप में आ जाएगा। तो इसे हम कहते हैं one is the multiplicative identity, और यही जो आइडेंटिटी है, जो ये प्रॉपर्टी है, वो यहाँ पर यूज हुई है। कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है? One is the multiplicative identity. इसका यह मतलब होता है कि आप किसी भी नंबर को अगर वन से मल्टीप्लाई करें तो वही नंबर आंसर के रूप में आ जाता है। इसके बाद सेकंड पार्ट में हमें दिया गया है minus thirteen upon seventeen multiply by minus two upon seven is equal to minus two upon seven multiply by minus thirteen upon seventeen. देखिए यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है, कॉम्यूटेटिविटी। कैसे? यहाँ पर पहले क्या किया गया, माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन को मल्टीप्लाई किया गया माइनस टू अपॉन सेवन के साथ, और उसके बाद ये जो माइनस टू अपॉन सेवन था इसको पहले लिख दिया गया, फिर मल्टीप्लाई का साइन आया, और ये जो माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन था ये बाद में रखा गया। तो इस तरह की जो प्रॉपर्टी होती है इसे हम कहते हैं कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी, जिसमें हम ऑर्डर चेंज कर देते हैं। देखिए हम एक एग्जाम्पल के रूप में भी देख सकते हैं कि अगर आप थ्री को मल्टीप्लाई करें टू के साथ तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा सिक्स। ठीक है, अब हम इनका ऑर्डर चेंज कर देते हैं, टू को पहले लिख देते हैं, थ्री को बाद में लिख देते हैं। देखिए हमने टू को पहले लिखा, मल्टीप्लाई बाय थ्री को बाद में लिखा, तब भी हमारा आंसर सिक्स ही आएगा। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? ये कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है अंडर मल्टीप्लिकेशन, यानी कि अगर आप दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करें तो आपको एक आंसर मिलता है, अगर आप उनका ऑर्डर चेंज कर देते हैं और फिर उनको मल्टीप्लाई करते हैं तब भी आपको यही आंसर मिलता है। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? ये है कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। किस किसमें? वो भी वो भी मल्टीप्लिकेशन में। इसके बाद थर्ड पार्ट में देखिए, minus nineteen upon twenty nine multiply by twenty nine upon minus nineteen is equal to one. ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर माइनस नाइनटीन को minus nineteen upon twenty nine को मल्टीप्लाई किया गया है twenty nine upon minus nineteen के साथ। अब ये जो नंबर आपको नजर आ रहा है twenty nine upon minus nineteen, ये इस नंबर का रेसिप्रोकल है, यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। देखिए डिजिट्स ऊपर नीचे कर दी गई हैं, minus nineteen upon twenty nine multiply by ये ट्वेंटी नाइन ऊपर आ गया, ये माइनस नाइनटीन नीचे आ गया। तो ये जो नंबर है ये इस नंबर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। और याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब आप किसी नंबर को उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर वन आता है। कैसे? देखिए माइनस यहां भी है, माइनस यहां भी है, माइनस से माइनस कट जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, 19 से 19 कट जाएगा, 29 से 29 कट जाएगा, तो आंसर क्या बचेगा? वन। तो यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो यहां पर हम लिखेंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। इसे हम एक और एग्जांपल के द्वारा भी देख लेते हैं, जैसे कि टू अपॉन थ्री है, ये एक रैशनल नंबर आपको दिया गया है। अगर आप इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालें तो वो निकलेगा थ्री अपॉन टू, यानी कि थ्री ऊपर चला जाएगा, टू नीचे आ जाएगा। अब आप इस नंबर को इसके इस मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, जिसको हम रेसिप्रोकल भी कहते हैं, इसके साथ अगर आप मल्टीप्लाई करें तो देखो क्या, क्या होता है। थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, ये कट गया, टू वन जा टू, टू वन जा टू, ये भी कट गया, वन इंटू वन क्या बचा? वन बचा। यानी कि कभी भी आप किसी भी नंबर को उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी रेसिप्रोकल के साथ मल्टीप्लाई करें तो आंसर वन ही मिलता है। और यहां पर भी तो यही हुआ है, जब आपने इस नंबर को इसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो आंसर वन मिला। तो यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया है tell what property allows you to compute one upon three multiply by bracket के अंदर है six multiply by four upon three as bracket में है one upon three multiply by six bracket close multiply by four upon three.
इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी हम यूज कर सकते हैं जिससे कि चाहे हम क्वेश्चन को इस तरह से लिखें या इस तरह से लिखें आंसर सेम आएगा। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये तीन नंबर हमें दिए गए हैं, यहाँ पर भी यही तीन नंबर हमें दिए गए हैं। पहला नंबर है वन अपॉन थ्री मल्टीप्लाई बाय, यानी कि मल्टीप्लाई हो रहा है सिक्स के साथ, ये मल्टीप्लाई हो रहा है फोर अपॉन थ्री के साथ। तो ये तीनों नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, लेकिन यह एक ग्रुपिंग की गई है। सिक्स और फोर अपॉन थ्री को एक साथ रखा गया है ब्रैकेट के अंदर, और यहाँ पर वन अपॉन थ्री और सिक्स इन दोनों को एक ग्रुप में यानी ब्रैकेट में रखा गया है, और ये फोर अपॉन थ्री अलग से लिखा गया है। अब इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ पर भी ये तीनों नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, यहाँ पर भी ये तीनों नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। इन तीन, इन दोनों का ही आंसर सेम आ सकता है। कौन सी प्रॉपर्टी के द्वारा? वो प्रॉपर्टी होती है एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। इसमें क्या होता है कि आप इन तीनों नंबर्स को इस तरीके से मल्टीप्लाई करें, इनकी ग्रुपिंग करके या इनकी ग्रुपिंग करके, आपको आंसर सेम ही मिलेगा। और इस तरह की जो प्रॉपर्टी होती है उसको हम कहते हैं एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। हम आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा भी ये समझा देते हैं। अब जरा इस एग्जाम्पल को देखिए, यहाँ पर तीन नंबर्स है, टू थ्री फोर, तीनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। यहाँ पर भी ये तीन नंबर है, सेम यही तीन नंबर है, टू थ्री फोर, ये भी आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। यहाँ पर इन दोनों नंबर्स की ग्रुपिंग की गई, थ्री और फोर एक ही ब्रैकेट में है। यहाँ पर इनकी ग्रुपिंग की गई, टू और थ्री एक ही ब्रैकेट में है। देखिए दोनों का आंसर सेम आएगा। कैसे? ये टू एज इट इज आएगा, मल्टीप्लाई का साइन आया, ब्रैकेट वाले पार्ट को हम पहले सॉल्व करते हैं। थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व आएगा। अब टू और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पर देखिए ये दोनों एक ही ब्रैकेट में है तो पहले इनको सॉल्व करेंगे। टू थ्री जा सिक्स, यहाँ पर सिक्स लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय फोर यहाँ पर आ जाएगा। सिक्स इंटू फोर क्या होता है, ट्वेंटी फोर। देखिए दोनों में आंसर सेम आया, फर्क बस इस, इस चीज का है कि लिखने में यहाँ पर ये ग्रुपिंग के अंदर है ब्रैकेट के अंदर, यहाँ पर ये ग्रुपिंग के अंदर है। तो ये जो तरीका होता है मल्टीप्लीकेशन का, ये जो प्रॉपर्टी होती है, इसको कौन सी प्रॉपर्टी कहते हैं, इसको कहते हैं एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में हमने एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी यूज की है। ऐसे ही एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी एडिशन में भी यूज हो सकती है, सब्ट्रैक्शन में भी यूज हो सकती है, डिवीजन में भी आप ट्राई करके देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन के अंदर एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी यूज हुई है। अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करके भी देखेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे, फिर जो आंसर आएगा उसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको एक आंसर मिल जाएगा। और अगर आप इनको सॉल्व करते हैं, यानी कि इस पार्ट को पहले सॉल्व करते हैं फिर एक आंसर मिलेगा, उसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको वही सेम आंसर मिलेगा जो आपको इस साइड में मिला था। ठीक है, तो यहाँ का आंसर है एसोसिएटिविटी।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, the product of two rational numbers is always a dash. यहाँ पर हमें यह बताना है स्टूडेंट्स कि दो रैशनल नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है, प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लाई करना, यानी अगर हम दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलता है। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि अगर आप दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको एक रैशनल नंबर ही मिलता है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे रैशनल नंबर। अगर आप चाहें तो कोई भी रैशनल नंबर लेकर उनका प्रोडक्ट करके देख सकते हैं, उनको मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। आपको जो आंसर मिलेगा सोल्व करके, यानी दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करके आपको जो आंसर मिलेगा वो भी एक रैशनल नंबर ही होगा। इसीलिए यह डैश में आप लिखेंगे rational number. I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.